बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल paper hacker में। मैं सूरज राज और आज के भी देखने वाले हैं जो भी छात्र bcom सेकंड semester में है उनके लिए हम e commerce का पेपर लेके आए हैं। और आपका भाई बहन दोस्त या कोई भी सखी सहेली कोई भी सही है ba bsc bcom में है और वो सेकंड semester में है या फर्स्ट फर्स्ट semester में है, हमने आपको 2022 में आने वाले क्वेश्चन की पूरी सीरीज कराई है कि 2022 में कौन कौन से क्वेश्चन आ रहे हैं। आप इन क्वेश्चनों को याद करके पचासी परसेंट प्लस ला सकते हैं और मैं आपसे वादा करता हूं कि आपको फेल नहीं होने दूंगा चाहे कुछ भी हो जाए। तो आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और दोस्तों को शेयर कर दीजिए। और हाँ, यदि आपके इस एमसीक्यू क्वेश्चन आ रहे हैं या और, और आप रिटन एग्जाम देने वाले हैं तो उन दोनों की हमने पीडीएफ को बना दिया है। पीडीएफ को हमारी वेबसाइट paperhacker डॉट इन पर जाकर डाउनलोड कर देख सकते हैं। paper hacker डॉट इन का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है और आप जैसे ही उस लिंक पर टच करेंगे कुछ इस तरीके से हमारी वेबसाइट खुलेगी। आप इस तरीके से खुलेगी, आप थोड़े से नीचे जाएंगे और नीचे जाने के बाद में आप देखेंगे कि जैसे कि आप हाई स्कूल में हैं, इंटर भाई, आपका भाई बहन कोई भी है और कौन सा है आपका ईयर है, सेमेस्टर है, सेमेस्टर पर B A second semester, B A second semester, B com second semester, सब आपको यहाँ मिल जाएंगे। यूपी पुलिस की तैयारी कर रहे हैं तो यूपी पुलिस के नोट्स आपको यहाँ मिल जाएंगे। नो लेखपाल की तैयारी कर रहे हैं, पैट की तैयारी कर रहे हैं, जीएसजी आर्मी की तैयारी कर रहे हैं, तो यहाँ से सारे आपको नोट्स प्रोवाइड हो जाएंगे। आप यहाँ से नोट्स और उनकी वीडियो भी देख पाएंगे। जैसे कि मान लीजिए आप बी ए, आप bcom सेकंड semester में हैं या फिर bsc में है, किसी में है, आप bcom में ले लो। आप bcom के स्टूडेंट है तो bcom को ले लो। ये आपका bcom का रहा, आप bcom वाले पे टच करेंगे और इस तरीके से हमारी वेबसाइट खुलेगी। आप यहाँ से एमसीक्यू के सारे वीडियो देख सकते हैं, यहाँ से आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख सकते हैं जो आप मैं बता रहा हूँ, यहाँ पे मिल जाएंगे इस लिंक पर। और यहाँ पर आप हमारे नोट्सों को डाउनलोड कर पाएंगे। देखो ये सारे नोट्स हैं आपके, जो भी कंपलसरी नोट्स होते हैं वो आपको सब यहाँ नोट्स मिल जाएंगे। और यहाँ भी आपको प्लेलिस्ट के लिंक मिल जाएगा। यहाँ हर जैसे यहाँ लिखा है कि बिजनेस मैनेजमेंट हो गया, फाइनेंशियल अकाउंटिंग हो गया, इनकी आल वीडियो आपको देखने को मिल जाएंगी। वहीं आपको यहाँ एमसीक्यू क्वेश्चन पे यहाँ पीडीएफ पे डाउनलोड करके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं बड़े आसानी से। तो आपने अभी तक पीडीएफ को डाउनलोड नहीं किया तो कर लीजिए। अब बात करने वाले हैं हम लोग कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों के बारे में डिस्कस करेंगे कि आपको क्या-क्या पढ़ना है 2022 के पेपर के लिए, ठीक है। तो आपको अपने बुक नोट्स को ओपन कर लेना है और जो जो क्वेश्चन बता रहा हूँ वही पढ़ना है। पहला क्वेश्चन है, आपको यहाँ क्या लिखा है वो समझने की जरूरत नहीं, मैं बोल के बता रहा हूँ, आप सब समझ जाएंगे। पहला क्वेश्चन है इंटरनेट क्या है, मतलब कि इंटरनेट किसे कहते हैं। इंटरनेट की परिभाषा बताओ। इंटरनेट आप चलाते हो तो मोबाइल से इंटरनेट खोलते हो, भाई डाटा खोल देना, इंटरनेट ही तो चलाते हो, तो वो होता क्या है वो आपको बताना है, ठीक है। आप हमारे नोट्स को डाउनलोड करोगे बड़े आसानी से, बिल्कुल शॉर्ट में आपको मिल जाएगा। कह रहा है इससे प्राप्त होने वाली सुविधाओं, मतलब आपको इंटरनेट से कौन-कौन सी सुविधाएं मिलती हैं। अरे यार सुविधाएं कौन-कौन सी मिलेंगी, आप बना बना के लिख दोगे, कोई खास नहीं है पेपर। आप बहुत ज्यादा बड़े वाले हो, मुझे पता है। आप बड़े आसानी से एक बार पढ़ोगे पूरा बना बना के पेपर करके आओगे, पूरे के पूरे नंबर मिलेंगे। कैसे अब बताओ, सुविधाएं कौन कौन सी, भाई हम इंटरनेट से हम आप सब कुछ देख सकते हैं, ठीक है ना, वीडियो देखते हैं, यूट्यूब चला सकते हैं, फेसबुक चला सकते हैं, सोशल मीडिया देख सकते हैं, एनीवे न्यूज़पेपर पढ़ सकते हैं, न्यूज़ खबर देख सकते हैं, सब कुछ हमें सुविधाएं मिलती हैं, वो चीज़ हमें बतानी है। अब देखो भाई क्वेश्चन नीचे रिपीट हो गया, इंटरनेट क्या है, ठीक है। इंटरनेट के इतिहास को समझाते हुए भारत में इसका विकास का वर्णन करना है। मतलब कि इतिहास में इंटरनेट नहीं था, इसको समझाते हुए इंटरनेट नहीं था, लेकिन अब भारत में इंटरनेट का विकास कैसे हुआ उसका आपको वर्णन करना है, ठीक है। कैसे हुआ, तो पहले इतिहास में तो नहीं था, इंटरनेट नहीं चलाते थे लोग, ठीक है, खत पत्र भेजते थे इस जगह से उस जगह, लेकिन आज ईमेल कर देते हैं, व्हाट्सएप कर देते हैं, फोन कर लेते हैं, ये पहले तो नहीं था, अब कहाँ से आया, उसका विकास कैसे हुआ, वो आपको यहाँ देखना है। वही देखो रिपीट फिर से यही क्वेश्चन आ गया कि इंटरनेट क्या है, खत्म करो, ये ऊपर वाला ही बता देना, बना बना कर देना। यहाँ कह रहा है इंटरनेट में व्यापार और शिक्षा के उपयोग। अब बताओ आप आप बताओ शिक्षा का मतलब क्या है, उपयोग क्या है, पढ़ाई में आपका उपयोग क्या है इंटरनेट का। भैया आप यूट्यूब पे ऑनलाइन पढ़ाई कर रहे हैं, फ्री में तो पढ़ रहे हो, यूट्यूब के माध्यम से पढ़ रहे हो, इसको उपयोग है, यही तो उपयोग है। हम ऑनलाइन कुछ भी कर सकते हैं, खबर देख सकते हैं, न्यूज़पेपर देख सकते हैं, शिक्षा में उद्देश्य हो गया। व्यापार क्या कर सकते हैं, E commerce वेबसाइट खोलकर हम लाखों रुपए कमा सकते हैं, जैसे कि अमेजन, फ्लिपकार्ट, मीशो, ठीक है, बहुत सारे हैं, एस एसपिंग वगैरह पता नहीं क्या क्या है, एप्लीकेशन बना रखी है उन्होंने। ये क्या है, E commerce वेबसाइट है, व्यापार कर रहे हैं, ऑनलाइन व्यापार। इसमें उपयोग क्या है, इंटरनेट ही तो माध्यम से हो रहा है, बिना इंटरनेट के का आपने कोई ऑर्डर करता वो देखा है, मीशो चला सकते हो इंटरनेट के माध्यम से, वो सब कुछ आपको बता देना है। अब देखो वही आ गया, मैंने कहा ना व्यापार के बारे में, E commerce, E commerce क्या है, आवश्यक अंग बताइए। अब E commerce का मतलब क्या है, E commerce वेबसाइट जिसे कह सकते हैं, E commerce जिसमें हम ऑनलाइन सेलिंग करते हैं, हम जैसे कि फ्लिपकार्ट हो गया, मीशो हो गया, इससे लोग खरीदते हैं, बेचते हैं, कोई सेलर है, कोई क्या है डिस्ट्रीब्यूटर है वगैरह सब कुछ है यहाँ पर, तो लोग खरीद के बेच रहे हैं, ठीक है, बेचकर और ऑनलाइन सेल कर रहे हैं, तो ये E commerce कहलाता है, ठीक है। ऑनलाइन बिजनेस करना E commerce के अंतर्गत रखा जाता है, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखो यहाँ देखिए E commerce से ये क्वेश्चन याद करके जाना है, टिक लगा लो अपने बुक में। यह है E commerce से आपका क्या अभिप्राय है, मतलब E commerce कहते कैसे हैं, प्रकार उनके भिन्न देखना है, मतलब E commerce है क्या, E commerce की विशेष, मतलब E commerce, यार मैंने अभी बताया ना मीन्स ऑफ E commerce, ठीक है, मीनिंग ऑफ E commerce बताना। E commerce मतलब कि E commerce वेबसाइट हो गया, ऑनलाइन सेलिंग, ऑनलाइन व्यापार, ऑनलाइन सब कुछ करना E commerce के अंतर्गत आता है, ठीक है। और वहीं देखो यहाँ देखो नीचे क्वेश्चन दे रखा है E commerce और ई व्यवसाय। अब जान रहे हैं आप ई व्यवसाय, ई बिजनेस क्या होता है, E commerce क्या, E commerce वेबसाइट जिसके माध्यम से हम सेलिंग कर रहे हैं, और वेबसाइट क्या होगा E commerce जिसमें हम ऑनलाइन बिजनेस पैसे कमा रहे हैं, बिजनेस कर रहे हैं, ऑनलाइन बिजनेस कर रहे हैं। अब commerce क्या है, एक वेबसाइट हो गई जिसके माध्यम से काम किया जा रहा है। वेबसाइट क्या होगा, जिसको हम पैसे, जिसके माध्यम से हमें पैसे कमाए जा रहे हैं, वो चीज। अब देखो यहाँ बोला गया नेक्स्ट क्वेश्चन, ये पढ़ के जाना है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। यह है साइबर कैफे क्या होता है, साइबर कैफे के बारे में अच्छी तरीके से पढ़ लेना है, साइबर कैफे है क्या, ये पढ़ के ये क्वेश्चन बोला गया है साइबर कैफे की परिभाषा आप पढ़ेंगे ध्यान से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि व्यापार से ग्राहक संबंधी, ठीक है, B to C, B to C, ठीक है, बोला गया B to C e commerce की प्रक्रिया को समझाइए। मतलब कि आपसे बोला है व्यवसाय से ग्राहक जो संबंधी है, मतलब मान सकते हैं जो आपने बिजनेस किया है उससे ग्राहक का क्या संबंध है। मतलब आपने E commerce पर कोई चीज बेच दी तो उसमें ग्राहक का कुछ ना कुछ संबंध होगा। इसे देखो व्यवसाय से ग्राहक संबंध को हम शॉर्ट भाषा में बी टू सी बोल सकते हैं। बी कैसे बोलेंगे इसको, हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं बी टू सी, इस तरीके से भी लिखते हैं इसको। और E commerce की प्रक्रिया, E commerce का मतलब क्या है, जैसे कि हमारे गूगल, हमारा क्या होगा, अमेज़न हो गया, फ्लिपकार्ट हो गया, इसके माध्यम से आपको बताना है कि व्यवसाय किसने बेचा कोई और ग्राहक ने खरीद लिया, उसके घर पर पहुंच गया, कैसे पहुंचा भैया, प्रक्रिया बताओ पूरी, किसके माध्यम से पहुंचा, वो आपको यहाँ बताना है। नीचे क्वेश्चन एक बोला गया है, देखो यही बोला गया है उपयोगिता E commerce के व्यवसाय में ऑर्डर नियोजन, मतलब कि किसी व्यक्ति ने ऑर्डर का नियोजन किया, कि कुछ खरीदने का नियोजन किया, एक प्रक्रिया बनाई, उसने फिर क्या कर दिया, ऑर्डर कर दिया। निर्जन लागत क्या आई ऑर्डर करने में या फिर उसको भेजने में, किसके द्वारा, E commerce website Amazon Flipkart के द्वारा। माध्यम का मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है, उनके अनुमान और कीमत निर्धारण की भूमिका का वर्णन कर देना है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखो यहाँ, यहाँ कह रहा है ई यात्रा। अब ये आ गई ई यात्रा, मतलब कि ऑनलाइन यात्राओं के बारे में, ठीक है। ई का मतलब होता है इंटरनेट यात्रा, शॉर्ट में ई बोल देते हैं उसको, ठीक है। E commerce इंटरनेट commerce मतलब कि व्यवसाय या फिर जो बिजनेस करते हैं ऑनलाइन, उसके अंतर्गत रखा है। ई पर्यटन से आप क्या समझते हैं, इसके लाभ और के सीमाओं के बारे में देख लेना है। यह ऑनलाइन बैंकिंग से आप क्या समझते हैं, ये क्वेश्चन आप बना बना के लिख देंगे। ऑनलाइन को हम नेट बैंकिंग भी कहते हैं, क्या बोलते हैं बेटा, नेट बैंकिंग। नेट बैंकिंग जानते हो, जिससे हम ऑनलाइन अपने पैसे एक जगह से दूसरी जगह पे भेजते हैं, भाई ये ऑनलाइन बैंकिंग, आप इसके बारे में याद कर लेंगे। ये बोला गया है ई वित्त, ई वित्त का मतलब क्या होता है, ई फाइनेंस, फाइनेंस का मतलब होता है बीमा। आपने क्या किया, ऑनलाइन बीमा किया, जैसे कि आप फोन पे चला रहे हैं, पेटीएम चला रहे हैं, गूगल पे चला रहे हैं, तो उसके नीचे बहुत सारे कुछ पॉइंट देखने को मिलेंगे कि आप हेल्थ बीमा कराओ, गाड़ी का बीमा कराओ, कार का बीमा कराओ, घर का बीमा कराओ, वो चीज़ है ना। तो ये चीज़ क्या है, यहाँ आपको ई फाइनेंस के अंदर रखा जाता है, वो आप एक बार पढ़ लेंगे, याद हो जाएगा। उसके बाद में बोला गया है इलेक्ट्रॉनिक भुगतान प्रणाली तंत्र क्या होता है, जिसे हम क्या कहते हैं, इलेक्ट्रिक पेमेंट सिस्टम बोलते हैं। तो ये क्या होता है, इलेक्ट्रिक पेमेंट सिस्टम मतलब होता है इलेक्ट्रॉनिक भुगतान प्रणाली तंत्र क्या होता है, मतलब कि आपको ऑनलाइन किसी को पेमेंट करना है। ऑनलाइन पेमेंट जानते हो, जैसे कि हमने फोन पे कहीं गया, क्यूआर कोड लगा होता है दुकानों पे, टक से मार दिया, लो भैया क्यूआर कोड स्कैन किया, डाल दिया उसमें पैसे। तो क्या है ये, क्या कहला इलेक्ट्रिक कह सकते हैं पेमेंट सिस्टम के अंतर्गत रखा जाता है। आप एक बार पढ़ेंगे याद हो जाएगा आपको। यहाँ है व्यवसाय में व्यवसाय संबंधी E commerce की प्रक्रिया को समझाइए। ये क्वेश्चन कितना अच्छा है। व्यवसाय मतलब कि अपने व्यापार किया, उसमें व्यापार संबंधी जो E commerce प्रक्रिया होती है उनके बारे में बताना है। ऑनलाइन भाई माध्यम मैंने बताया, अमेज़न फ्लिपकार्ट के माध्यम में बता देना है। यहाँ बोला है ईडीआई क्या होता है। ईडीआई का मतलब होता है इलेक्ट्रिक डाटा इंटरचेंज क्या होता है, इलेक्ट्रिक डाटा इंटरचेंज क्या होता है, आप इसको पढ़ेंगे। उसके बाद में अच्छे तरीके से याद करके जाएंगे। और ई गवर्नेंस क्या होता है, इसके लाभ, सीमाएं, मुद्दे कौन कौन से हैं वो आप देखेंगे। और आप देखते हैं मॉडम, मॉडम आप जानते हैं, मॉडम, मॉडम वाईफाई में जो मॉडम लगा होता है जिसके माध्यम से हमारी केबल लगा के मॉडम में लगाई जाती है वो, और आईपी एड्रेस, ये सब वाईफाई के अंतर्गत रखे जाते हैं, आप सबको बताएं। ईमेल, जीमेल आप जानते होंगे। साइबर, ये तो मैंने आपको वो बता चुका, यहाँ बताने याद करने की जरूरत नहीं। ईमेल क्या होता है, ईमेल के माध्यम से हम किसी को संकेत भेजते हैं, मैसेज भेजते हैं, वो आप ईमेल है क्या वो आप याद करना है। सर्च इंजन, भाई सर्च इंजन क्या होता है, आपने देखो सर्च इंजन इस तरीके से होगा, देखो ध्यान से, ये जो आप देख रहे हैं ये वाला बटन, अब देखो ये आ गया सर्च इंजन, यहाँ आ गया देखो लिखने के लिए, भैया क्या लिखना चाहते हो, देखो सर्च इंजन हो गया, आप जो भी सर्च करोगे यहाँ सर्च हो जाएगा। भैया इसमें क्या है, इस पीडीएफ में क्या क्या पड़ा है, यदि ये सर्च इंजन, ये सर्च इंजन कहलाता है किसी भी चीज को, मतलब कोई भी बहुत सारी मेमोरी में से एक चीज को जो ढूंढना वो सर्च इंजन के थ्रू रखा जाता है, वो आपको बताना है। देखो यहाँ कह रहा है वर्ल्ड वाइड वेब्स क्या होता है, इसके बारे में पढ़ेंगे, शॉर्ट में क्वेश्चन मिलेगा देखने को। वहीं आपसे गया वेब ब्राउजर क्या होता है, देखो वेब ब्राउजर जानते हैं आप, वेब ब्राउजर मतलब कि जिसमें हमें गूगल खुल जाता है वो वेब ब्राउजर कहलाता है, जिसमें हम वेबसाइट को सर्च कर सकते हैं वो वेब ब्राउजर के अंतर्गत रखा जाता है। डी डी, देखो डेबिट कार्ड जानते हैं, डेबिट कार्ड से आप क्या समझते हैं, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, है ना। डेबिट कार्ड क्या होता है, जिससे हम क्या कर सकते हैं, पैसे को दे तो सकते हैं लेकिन उसके माध्यम से पैसे को ले नहीं सकते, डेबिट, ठीक है। तो डेबिट कार्ड क्या होता है, तो ये सब कुछ आपको एक बार डेबिट पढ़ेंगे उसके बाद माध्यम पता चल जाएगा। डेबिट प्रमाण, देखो यहाँ का डिजिटल प्रमाण पत्र से क्या होता है, डिजिटल प्रमाण पत्र का मतलब क्या होता है, डिजिटल मतलब कि ऑनलाइन प्रमाण पत्र क्या है, मतलब ऑनलाइन हमने कोई भी चीज रजिस्ट्रेशन किया और हमारा एक क्या आया, प्रूफ निकल के आ गया। जैसे हम क्या करते हैं ऑनलाइन कोई ऐसे ट्रिपल सी का हम ऑनलाइन क्या करते हैं, एग्जाम देते हैं, उसके बाद में हमारा क्या आता है, कुछ दिन बाद ऑनलाइन ही हमारा रिजल्ट आ जाता है, तो क्या है, ये डिजिटल प्रमाण पत्र कहलाएगा, ठीक है, इस तरीके से। अब यूआरएल क्या होता है, जैसे कि मैंने आपको बताया W W paper hacker dot in website पर जाकर हमारी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं, नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। तो वो क्या है, यूआरएल है, W W W dot paper hacker dot in, ये हमारा यूआरएल है, उसको यूआरएल बोला जाता है। अब देखो यहाँ आ गया जी टू, देखो आ गया जी टू बी और बी टू बी और बी टू सी, जो मैंने ऊपर बताया था, क्या बताया, व्यावसायिक और ग्राहक के बीच में संबंध क्या कहलाता है, बी टू सी कहलाता है। व्यवसाय और व्यवसाय के बीच में संबंध क्या कहलाता है, बी टू बी कहलाता है। बी टू बी क्या कहलाता है, व्यवसाय और दो व्यक्ति व्यवसाय कर रहे हैं, उन दोनों के बीच में जो भी संबंध है, एक का लेने का देने का जो भी संबंध है वो कहलाएगा। और जी टू बी ये आप देखेंगे क्या होता है, ठीक है, आप इसको सर्च कर लेना, मुझे इसके बारे में पता नहीं है, इसके बारे में मैंने देखा नहीं है, ध्यान नहीं दिया इसको, आप एक बार एक बार याद कर लेना। और इलेक्ट्रिक केस क्या होता है, इसको बस इतना ही पढ़ लो, बाकी हो जाए काम। 2022 में आप टॉपर बनने वाले हैं, पचासी परसेंट प्लस आएगा और आप देखेंगे ना तो झकाक से जैसे रिजल्ट आपके सामने आएगा, तो आपको हैरान यार सारे के सारे वही क्वेश्चन आए जो आपने बताए थे सर, तो गजब की तरीके। देखो अब वो याद कर लेना, ये सारे क्वेश्चन पढ़ के जाना है। और चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, दोस्तों को शेयर कर दीजिए। बाकी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।